क्या होती प्रतीक्षा है, क्या पीड़ा होती है, कैसे जलता है दिल जब परीक्षा टलती है। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं, आखिरकार इस Lockdown की अवधि में जब आप घर पे रह रहे हैं और पढ़ने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, ऐसी कठिन परिस्थिति में, ऐसी सिचुएशन में आखिरकार हम पढ़ें तो पढ़ें कैसे और किस विषय वस्तु को पढ़ना चाहिए इस समय काल में, उस मुद्दे पर आज की वीडियो के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे। वहीं साथ ही साथ आपको यह भी बताने का प्रयास करेंगे आखिरकार जो ये कोरोना महामारी है यह आखिरकार क्यों इतनी व्याप्त होती जा रही है। वैसे ये बातें आपको पता होंगी, लेकिन एक चौपाई मानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखी थी, रामचरितमानस आप लोगों का फेवरेट है और दुनिया का सबसे एक प्रकार से फेवरेट जो है महाकाव्य की श्रेणी में आता है रामचरितमानस। उसमें एक चौपाई लिखी गई है कि दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज्य कबहु न व्यापा। लेकिन इस समय राम राज में भी भौतिक ताप कोरोना महामारी व्याप्त हो चुकी है। इससे निपटने के लिए हमको घर में रहना है, लगातार जो सरकार के द्वारा बताई गई प्रोटोकॉल है उनका पालन करना है और ऐसी स्थिति में आपकी परीक्षाएँ भी टल चुकी हैं और परीक्षाओं को लेकर के जुलाई में संदर्भ मतलब जुलाई में यह बताया जा रहा है कि परीक्षाएँ आपकी संपन्न करवाई जाएंगी। लेकिन कुछ मायने से सूत्रों से अभी खबर आ रही है कि आपकी जो परीक्षाएं होंगी उसके लिए तीन जो है कुलपतियों की एक कमेटी बनाई गई है और उस कमेटी का क्या निर्णय आता है वह एक सप्ताह के बाद में आएगा। जैसे निर्णय आता है आप लोगों को बताने का प्रयास करूँगा। वही बता दें मेरे प्यारे दोस्तों कि जब दैहिक दैविक भौतिक तापा इस प्रकार के जितनी भी कठिन सिचुएशंस होती हैं, परिस्थितियां होती हैं, वह राम राज्य अर्थात अपने अवध प्रांत में नहीं होना चाहिए। लेकिन इस सिचुएशन का एक प्रकार से बहुत सारे कारण है। जब आप जो है प्रकृति का एक प्रकार से गहनता से दोहन कर रहे हैं, प्रकृति का एक प्रकार से उसको बिना पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए उसका पूर्ण रूप से दोहन कर रहे हैं, तो यह आज की बात नहीं है। जब जब प्रकृति पर मनुष्य ने अपने प्रकार से जो है उस पर हावी हुआ है, मनुष्य जब जब प्रकृति पर हावी हुआ है तब भी प्रकृति क्या कर, उलट फेर मतलब की प्रतिक्रिया देने का प्रयास करती है। मतलब आप देखेंगे हर सौ साल के अंतर पर एक ऐसी महामारी ज़रूर आती है, क्योंकि सौ साल के अंतर्गत जो जितनी भी क्रियाएं प्रक्रियाएं होती हैं उन सभी का जायजा प्रकृति के पास होता है। वह उस उन सभी मुद्दों को देखते हुए आखिरकार मनुष्यों ने प्रकृति पर किस प्रकार से अत्याचार किया है। आप पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी जब पढ़ते हैं b.a 3rd year में, जब geography के अंतर्गत, तो उसमें यही सारी बातें, यही कॉन्सेप्ट सिखाए जाते हैं, यही मुद्दे सिखाए जाते हैं। उसमें एक टॉपिक होता है सतत विकास। सतत विकास का मतलब होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। जब कोई भी देश, अगर बात करें हम, कोई भी देश एक ऐसी सिचुएशन से गुजरे जो कि सतत विकास हो, मतलब कि जैसे मान लेते हैं आपने एक पेड़ काटा तो उसके बदले में एक पेड़ कहीं पर लगा दिया तो तो ठीक है। आपने कहीं पर फैक्ट्री लगाई तो फैक्ट्री लगाने से पहले आप जो है फैक्ट्री से कितने जो है एक प्रकार से ऑक्सीजन की खपत होगी या फिर पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उस प्रभाव को रोकने के लिए जब कोई आप उपाय कर देते हैं तो एक प्रकार से यह तो हो गया पर्यावरण के साथ अनुकूलन करना। लेकिन अब जब आप पर्यावरण के साथ पर, प्रतिकूलन पर करना प्रारंभ कर देते हैं तो तभी तमाम प्रकार की महामारी, आपदा, विपदा, तमाम प्रकार की चीज़ें आती रहती हैं। तो हमको क्या करना है, प्रकृति के साथ संतुलन बना के रखना है। अगर प्रकृति के साथ हम संतुलन नहीं बना पाएंगे तो प्रकृति हमारा निरसन कर देगी, एलिमिनेशन कर देगी, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है। पारिस्थितिकी का यह नियम होता है कि पर्यावरण के साथ अगर हम अनुकूलन करते हैं तो वह हमको जी जीवित रखेगी, लेकिन अगर पर्यावरण के साथ हम प्रतिकूलन करते हैं, मतलब कि पर्यावरण के अनुकूल नहीं रहते हैं, तो प्रकृति क्या करती है, हमारा निरसन अर्थात हमारा एलिमिनेशन कर देती है। अब मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर मनुष्य ने बहुत गलती की है। चाइना जैसे देश अगर बात करें तो लगभग दुनिया का जो 20 परसेंट ऑक्सीजन है चाइना ही अकेले खपत करता है, मतलब उसको ख़राब करता है। वहीं बात करें अमेज़न के जंगलों से 20 परसेंट दुनिया का ऑक्सीजन निकलता है और अकेले चाइना 20 परसेंट ख़त्म कर देता है। अब ऐसी स्थिति में आप सोचिए, जब ऐसी खपत है एक देश की, और इसी प्रकार से हालांकि चाइना एक प्रकार से वह पर्यावरण को ध्यान में नहीं रखता है, और तमाम ऐसे बहुत सारे देश हैं जो कि आज विकसित कंट्री हैं, उन्होंने पर्यावरण को ख़राब किया है और उसका जो है नतीजा आज हम लोग भारतवासी झेल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पे इसका जो विस्तार हुआ, इसका एक प्रकार से जो दूसरी लहर तीसरी लहर में हम प्रवेश कर रहे हैं, उसका कारण भारतीयता नहीं, भारतीय लोग नहीं हैं। उसका कारण सीधा सीधा है कि पर्यावरण से के साथ अनुकूलन करने में मनुष्य या मानव जाति या पाश्चात्य या फिर जो अलग देशों के लोग हैं वह सही तरीके से नहीं रह पाए। अलग अलग देशों में तमाम प्रकार के, भारत की बात करें तो भारत में भी बहुत ज़्यादा पर्यावरण के साथ अनुकूलन नहीं किया जा रहा है, प्रतिकूलन की समस्या बनी हुई है, लगातार आप यहाँ पढ़ रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में स्वाभाविक सी बात है कि कोई ना कोई बीमारी ज़रूर आएगी, कोई ना कोई आपदा विपदा जो कि प्रकृति से संबंधित होगी तो वह आएगी। हालांकि यह भी कुछ प्राकृतिक आपदा देखें, यह बात आप जो है बिल्कुल नकार नहीं सकते कि प्रकृति के द्वारा प्रकृति का या फिर इसमें हाथ नहीं है, बिल्कुल प्रकृति का भी इसमें हाथ है और ध्यान रखेंगे मनुष्य का भी इसमें हाथ है। और कहीं ना कहीं पे आपको पता होगा एक हाथ से ताली नहीं बजती, तो कहीं ना कहीं पे दोनों का हाथ है इसमें, इस महामारी को लेने के लिए, मतलब महामारी को आने में दोनों का एक प्रकार से साठ-गांठ थी। तो कहीं आप देखते होंगे चीन को बताया जाता है कि जो है फादर ऑफ कोरोना, या फिर तमाम प्रकार की चीज़ें जो भी आपके सामने न्यूज़ आती हैं आपने देखा होगा। हालांकि उस मुद्दे पर हम चर्चा नहीं करते हैं, लेकिन जब भी आप कोई मुद्दा छिड़े तो आप सही प्रकार से आप क्या करें, उसका गहनता से अध्ययन करें। उसके बाद में इतना मनुष्य आगे अभी नहीं हो चुका चुका है कि वह जो है प्रकृति से आगे चला जाए, वह ऊपर वाले अर्थात भगवान से आगे चला जाए, इतना मनुष्य अभी आगे नहीं हुआ है। यह बात वैज्ञानिक लोग भी जानते हैं, आध्यात्मिक गुरु भी जानते हैं, सभी लोग जानते हैं। तो प्रकृति व चाहे कोई भी धर्म हो, उसमें एक प्रकार से हर धर्म यही बताता है कि प्रकृति में संतुलन बनाए रखें। आपने पढ़ा होगा डार्विनवाद पढ़ा होगा, लैमार्कवाद पढ़ा होगा, उसमें डार्विन क्या कहते हैं, डार्विन डार्विन यही तो कहते हैं कि एक दो जिराफ हुआ करते थे। उन्होंने बताया डार्विन ने कि दो जिराफ हुआ करते थे, एक लंबी गर्दन वाले, एक छोटी गर्दन वाली। तो जो लंबी गर्दन वाले जिराफ थे उन्होंने मतलब कि वो तो प्रकृति के साथ क्या कर पाए, अनुकूलन सही तरीके से कर पाए।
लेकिन जो छोटी गर्दन वाले जिराफ थे वह प्रकृति के साथ अनुकूलन नहीं कर पाए। मतलब क्या हुआ, धीरे धीरे पानी भरता गया। मतलब कि वो बताए कि ये जो छोटे कद वाले हैं इन्होंने प्रकृति के साथ अनुकूलन नहीं कर पाया तो ये आजकल ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन जो लंबी गर्दन वाले जिराफ हुआ करते थे उन्होंने प्रकृति के साथ क्या कर लिया, प्रतिकूलन कर लिया, इसलिए बने हुए हैं। तो कहीं ना कहीं पे यही सिचुएशन होती है। आज इस थ्योरी को हमको देखना होता है। हालांकि यह थ्योरी अपने वेद पुराणों में बहुत पहले की चीज़ें ये सारी बताई गई, लेकिन उसका विस्तार नहीं किया गया, उसको व्याख्यात नहीं किया गया। हालांकि कोई दिक्कत नहीं, बाद में बहुत सारे लोगों ने दिया। जैसे कि आप देखते होंगे तुलसीदास जी क्रिया प्रतिक्रिया का नियम पहले ही दे चुके हैं कि जह गिर चरत दे हनुमंता चलो सोगा पाताल तुरंता, जिम अमोघ रघुपत करबाना यही भांत चलो हनुमाना। या इसी प्रकार से राजा रेवत की कथा देवी भागवत महापुराण में पढ़ेंगे तो वहाँ पर जो है आप थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है उसका पूरा का पूरा सिद्धांत वहीं पर आपको मिल जाएगा। ठीक, कि अगर कोई व्यक्ति प्रकाश की गति से तेज चलता है तो कहीं ना कहीं पे वह उसको समय का अनुभव कम होगा। तो ये सारे मुद्दे जो हैं आपके कोरोना को लेकर के मैं बताना चाहता था और कि बहुत दिन से सोच रहा था, लेकिन यहाँ पर जो है सारी बातें हो नहीं पा रही थी और इसको बताना उतना उचित भी मैंने नहीं समझा था। लेकिन हमने सोचा कि नहीं, अपने विचार रखना चाहिए। तो भैया प्रकृति को जब तक आप अनुकूलन, प्रकृति के साथ अनुकूलन नहीं करेंगे तब तक मानव जाति ऐसे खतरे में हमेशा आती रहेगी। आगे बात करते हैं आखिरकार पढ़ें तो पढ़ें कैसे। वीडियो में थोड़ा और बने रहिएगा और ध्यान रखेंगे। तो पढ़ें तो पढ़ें कैसे, आखिरकार kaise padhe और kaise padhe और kaise padhe के साथ क्या पढ़ें, kaise padhe, क्या पढ़ें, क्यों पढ़ें और कितना पढ़ें, किसके लिए पढ़ें, ठीक। इसी के साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों और भी कुछ प्रश्न होते हैं जो कि लगातार बने हुए हैं। जैसे कि और बताएं हम अगर कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें, तो मेरे प्यारे दोस्तों इन सभी सब जो है जैसे kaise padhe, पढ़ने का सिंपल सा तरीका है। आप कहते हैं आलस आती है, तो पढ़ने का सिंपल सा तरीका आप जो है हाथ पैर धुल के या फिर नहा के आराम से आएंगे, बैठ के पढ़ेंगे और बैठ के पढ़े, रीढ़ की हड्डी को सीधा करके पढ़े, पढ़ने का यह बेस्ट तरीका होता है। तो आप ऐसे पढ़ सकते हैं बड़े आसानी से, आपको नींद आलस नहीं आएगी। क्या पढ़ें, प्रश्न ये उठता है कि क्या पढ़ें और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें, इसको एक साथ हम देखने का प्रयास करेंगे। तो क्या पढ़ें और कैसे, मतलब कि क्या पढ़ें और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें।
तो सबसे पहली बात आपको यह समझ लेना चाहिए कि इस समय पढ़ने का किसी का मन नहीं करता, क्योंकि ऐसी कठिन परिस्थिति है। इस समय आपको गर्मी भी लगेगी, घर में आप बैठे बैठे बोर हो रहे होंगे, लगातार आप बाहर ना तो घूम पा रहे हैं, तो ऐसा सिचुएशन जो माइंड का एक प्रकार से सिचुएशन होता है, माइंड जो होता है आपको उसको एक प्रकार से क्या चाहिए, उसको मेरे प्यारे दोस्तों माइंड को जो है आपको रिफ्रेश माइंड होना चाहिए। कभी कभी जैसे मोबाइल आप देखते हैं कभी कभी रिबूट करना पड़ता है, नया सॉफ्टवेयर डलवाना पड़ता है। इसी प्रकार से जो है दस बारह दिन पे या फिर एक महीने के अंतराल में आपको घूमना टहलना चाहिए अलग अलग स्थानों पर। तो कहीं ना कहीं पे ऐसा माइंड तो है नहीं आपको, तो ऐसे में स्वाभाविक सी बात है कि पढ़ने का मन बिल्कुल भी आपका नहीं करता। अब ऐसे में ऐसे सब्जेक्ट को पढ़े जो कि आपका रुचिकर विषय वस्तु हो, ऐसे सब्जेक्ट को बिल्कुल भी ना पढ़ें जो कि आपको एक प्रकार से बोरिंग पहले से लगता है। तो बोरिंग विषय वस्तु को त्याग करके एक ऐसे विषय वस्तु को चूज करें जो कि आपका कैसा सब्जेक्ट हो, चुनिंदा विषय वस्तु हो, और एक प्रकार से चुनिंदा के साथ साथ वह इम्पोर्टेंट भी हो। तो ऐसे विषय वस्तु को चुनें जो कि वैसे इम्पोर्टेंट तो सब है, लेकिन जो वेरी इम्पोर्टेंट हो उस विषय वस्तु को चुनें और उसको पढ़ने का प्रयास करें। तो इसमें आप चुन सकते हैं जैसे कि जो कि एक प्रकार से आपका रुचिकर विषय वस्तु हो, जिस पे आपकी कमांड हो, या फिर जो आपने पढ़ चुका, आपने पढ़ लिया है और उसको आप भूल रहे हैं तो उसको रिवीजन करने के लिए आप पढ़ लीजिए। एक प्रकार से ऐसे विषय वस्तु को पढ़ें। जैसे इसमें अगर बात करूँ हम तो इसमें आपका इस समय मेरे हिसाब से अगर बात करूँ, मैं अपने हिसाब से, तो hindi sahitya मेरा जो है रुचिकर सब्जेक्ट है और ये जो है मेरा प्रिय है। ऐसी स्थिति में मैं केवल hindi sahitya पढ़ता हूँ। जब भी ऐसी सिचुएशन आती, चाहे अगले Lockdown में चाहे इस Lockdown में, तो मैं hindi sahitya पढ़ता हूँ। अब आप पे डिपेंड है आप कौन से साहित्य को पढ़ते हैं, आप कौन से विषय वस्तु पढ़ने हैं, या आप चूज करिए जो कि आपके रुचिकर विषय वस्तु हो उसको आप पढ़ने का प्रयास करें। ओके, वहीं पर बात करें कि क्यों पढ़ें, पढ़ने आखिरकार क्यों पढ़ें, तो पढ़ने का सीधा सा जो भी आपने बनाया होगा उनमें आखिरकार क्यों पढ़ा जाता है, तो पढ़ें क्यों, क्योंकि पढ़ने से क्या होता है, आपके व्यक्तित्व का विकास होता है। पढ़ने से क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों, आपके व्यक्तित्व का क्या होता है, विकास होता है। व्यक्तित्व क्या होता है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट जो होता है वह पढ़ाई से ही होता है। तो कहीं ना कहीं पे जब आप पढ़ेंगे तो आपके व्यक्तित्व का विकास होगा, और जब आपके व्यक्तित्व का विकास हो चुका होगा, कोई भी जो कंपटीशन एग्ज़ाम्स होते हैं या फिर कोई भी परीक्षा होती है तो वह ऐसे ही बंदे को चूज करती है जिसके व्यक्तित्व का विकास हो चुका होता है। तो ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, तो इसलिए आपको पढ़ना चूँकि आपके व्यक्तित्व का विकास हो। सभा, सोसाइटी या फिर कहीं पर भी आपको बोलना हो तो आप अच्छे तरीके से अपनी बातों को रख पाएँ, कोई भी मुद्दा हो तो उस पर अपने तर्क वितर्क दे पाएँ। तो इसलिए आपको पढ़ना ज़रूरी है। कितना पढ़ें प्रश्न उठता है, तो ध्यान रखेंगे एक यहाँ पर जो है आप आलखंड का एक जो है आलखंड का एक पंक्ति ले लीजिए कि सूर सिंगार करे रणके तब नार सिंगार पे ध्यान धरे ना, मतलब इसका यह सीधा सीधा जब पढ़ने बैठें तो कभी भी यह ना देखें कि आखिरकार कितना पढ़ें, ये कभी भी ना बैठें कि हमको एक ही चैप्टर पढ़ना है, या बना करके पढ़ें कि हाँ एक चैप्टर दो चैप्टर जो भी पढ़ना है पढ़ना है। लेकिन जब तक आपका वैसे तो इस समय मन नहीं करता होगा पढ़ने का, लेकिन अगर मान लेते हैं सामान्य सिचुएशन में अगर आप पढ़ने बैठे तो जब भी आप पढ़ने बैठे तो आप एकदम माइंड खोल के बैठे कि जितना जब तक हमारा मन कहेगा तब तक पढ़ेंगे, और जब मन नहीं कहेगा तो बिल्कुल नहीं पढ़ना है, ठीक। लेकिन यहाँ पर सिचुएशन कुछ उल्टी है। यहाँ पर जैसे आपका रुचिकर सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं तो ध्यान रखेंगे आपको लगभग बना लेना कि हाँ एक चैप्टर हमको पढ़ के उठना है, और उसमें जो है एक प्रकार से ऐसी चीज़ों को जैसे मान लेते हैं उसमें जो बोरिंग होने लगा आपको एक सब्जेक्ट में, तो कोई दूसरा रुचिकर विषय वस्तु हो तो उसको उठा लीजिए, उसको पढ़ना प्रारंभ कर दीजिए। तो ऐसी चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे तो ठीक। कितना पढ़ें ये मायने नहीं रखता, लेकिन आप जितना पढ़ते हैं उतना आपके माइंड में होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। क्योंकि पुस्तक में लिखी विद्या और दूसरे के हाथ में गया हुआ धन वक्त आने पर काम बिल्कुल भी नहीं आता। तो सेम वही आप ध्यान रखेंगे कभी भी। तो पुस्तक में चाहे जितना आप अच्छा नोट्स बना लें, लोग कहते हैं कि सर notes kaise banaye, ये करें वो करें, मैं कहता हूँ मैंने आज तक कभी नोट्स ही नहीं बनाया। क्योंकि नोट्स बनाने से होता क्या है, केवल आप दिखावटी में नोट्स बनाते हैं, बाहरी दुनिया में जीते हैं, लोगों को दिखाते हैं, लोगों के पास अपने नोट्स शेयर करते हैं, अपना भाव बढ़ाते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, डोंट मैटर। लेकिन जितना आप नोट्स बनाने में समय जाया करते हैं, अगर उतना आप दोबारा एक बार कोई चीज़ विषय वस्तु पढ़ें, उसको जितना देर आप नोट्स बनाएंगे उतना जल्दी आप दो, दो दोबारा पढ़ लीजिए, उसको तिबारा पढ़ लीजिए। जितना आप यहाँ पर सेट कर लेंगे ना, वही आपके पास नोट्स में लिखी या फिर जो भी पुस्तक में लिखी विद्या है, पुस्तक तो बहुत गांजी पड़ी है यहाँ पर, लेकिन क्या वो आपके माइंड के लिए या फिर आपके एग्जाम में जब आप जाएंगे तो उसके लिए हेल्पफुल होगा? नहीं होगा। तो आपको सबसे ज़्यादा नोट्स तो ठीक है बना लीजिए, आप कोई दिक्कत नहीं, नोट्स बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए। अब पूरी पुस्तक आपको जैसे पुस्तकीय का पूरा का पूरा लिख देना है, केवल उसमें तमाम सारे स्केच का प्रयोग करके बीस कलर लिख उसमें लगा करके बनाना, तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना आपको, ठीक। आप आसानी से अपनी पढ़ाई को, जैसे कि जितने देर में नोट्स बनाएंगे उतने दो बार तीन बार आप पढ़ लेंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का प्रयास करें। किसके लिए पढ़ें तो ये आप पे मैटर करता है कि किसके लिए पढ़ना है। आपको अपने माता पिता के लिए पढ़ना है, अपने भाइयों के लिए पढ़ना है, या अपने अपने शादी के लिए पढ़ना है, या फिर अपने किसी के लिए पढ़ना है, तो आप पे डिपेंड करता है कि किसके लिए पढ़ें, या नौकरी के लिए पढ़ना है, किसके लिए पढ़ना है, वो आप पे डिपेंड करता है। परीक्षा पास करने के लिए पढ़ना है या टॉप करने के लिए पढ़ना है, या अपने आप को समाज में ऊंचा दिखाने के लिए करना है, या समाज का स्तर में, मतलब समाज में एक प्रकार से स्तरीकरण जो होता है तो अपने स्तर को ऊंचा करने के लिए पढ़ना है। जो भी पढ़ना है वो अपने हिसाब से चूज करिएगा। कौन सा विषय वस्तु पढ़ें तो इसको हमने पहले बता दिया कि कौन सा विषय वस्तु पढ़ें जो कि रुचिकर विषय हो, जो आप अच्छे तरीके से समझ पाते हो उसको पढ़ें। बोरिंग विषय वस्तु को या फिर जिस विषय वस्तु को पहला अपने हिसाब से अगर नया विषय वस्तु पढ़ना हो तो उसको बिल्कुल भी ना पढ़ें। लेकिन ऐसे नए विषय वस्तु को पढ़ें जिसका जिस पर आपको मन लगता है। मान लेते हैं Geography में आपका जो है मन लगता है कि Geography हमको पढ़ना है, Geography में आप समझ पा रहे हैं कोई चीज़ों को तो Geography पढ़िए। अगर हिस्ट्री में आप अच्छा लगता है तो हिस्ट्री पढ़िए, या फिर जो भी विषय वस्तु आपको अच्छी लगती है उसको पढ़ने का प्रयास करें। तो फिर मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।